स्वागत है आप सभी छात्रों का आपके अपने इस चैनल Study With Tiger पर। तो आज के दिन हम आपको अपने चैनल में BPSC TRE 2.0 की जो एक्सपेक्टेड cutt off है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो आइए जानते हैं कि BPSC TRE 2.0 जो कि शिक्षक के लिए भर्ती आयोजित की गई थी छः से आठ तक के शिक्षकों के लिए, उसकी एक्सपेक्टेड cutt off क्या हो सकती है और एक्सपेक्टेड cutt off बनाने के लिए कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं, कौन-कौन से ऐसे पैरामीटर हैं जिन्हें ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। तो आइए उन्हीं पे आज सामान्य चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारा जो आज का छोटा सा टॉपिक है वो ये है कि BPSC TRE 2.0 की छः से आठ तक की छः से आठ तक की सामाजिक विज्ञान, गणित और विज्ञान की cutt off क्या होगी। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि ये जो परीक्षा है वो बिहार में 9 दिसंबर को संपन्न हुई थी। इन परीक्षा में बच्चों के सामने जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी वो इस परीक्षा को फेस करने की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी वो ये थी कि तीन दिन पहले एडमिट कार्ड डाउनलोड हुआ, इसके बाद बच्चों को रिजर्वेशन नहीं मिल पाया। इसके पहले जब इस परीक्षा का सिलेबस जारी हुआ तो पता चला कि बच्चों को चारों विषय पढ़ने हैं, फिर पता चला लास्ट में सिर्फ दो विषय पढ़ने हैं। और इसके बाद जो ये कारण रहा कि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की, जो कि तीन या चार दिन पहले ही एग्ज़ाम के नोटिस डाली गई थी कि हिस्ट्री या ज्योग्राफी में से कोई एक लेंगे, इसके बाद जो सेकंड सेक्शन होगा उसमें पॉलिटिकल साइंस या इकोनॉमिक्स में से कोई एक सब्जेक्ट ले सकते हैं। बच्चे रिजर्वेशन ना मिलने की वजह से बड़ी मुश्किल से पेपर को अटेम्प्ट करने गए। इस स्थिति में जब बच्चा सिलेबस अनडिफाइन हो, तीसरी चीज़ है सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्लियर ना हो, नोटिस बहुत अच्छी तरीके से पहले ना बताई गई हो, साथ-साथ में पेपर को देने के लिए जहाँ सेंटर पे, जिस सेंटर पे जाना है उसकी दूरी बहुत अत्यधिक हो, साथ ही रिजर्वेशन का ना मिलना हो, इस स्थिति में बच्चों का जो माइंड है वो परफेक्ट बैलेंस में नहीं रहता है। अर्थात जिस परफेक्ट माइंड से, बैलेंस माइंड से वो स्टूडेंट पेपर देना चाहता है, उस परफेक्ट माइंड से वह पेपर नहीं दे पाता है। इस वजह से जो भी पेपर आता है उसकी cutt off उतनी अच्छी नहीं जा पाएगी जितनी अच्छी परफेक्ट माइंड या बैलेंस माइंड से पेपर को करने में जाती है।
तो ये सबसे बड़ी वजह रही है कि BPSC TRE 2.0 की जो कट ऑफ होगी छः से आठ तक के शिक्षक की कट ऑफ वो उतनी नहीं जाएगी, उसकी कट ऑफ एवरेज प्लस ही रहेगी और कम जाने की उम्मीद है। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि सामाजिक विज्ञान जो आपका विषय है उसकी कट ऑफ क्या रहेगी। इसके पहले हम आपको बता दें कि परीक्षा जो आपकी संपन्न हुई थी वह 9 दिसंबर 2023 को संपन्न हुई थी। उस परीक्षा को संपन्न होने के बाद उसी दिन शाम को आपकी आंसर की आ गई थी। आंसर की आने के बाद बहुत ढेर सारे स्टूडेंट ने और हमारे जो मित्र पेपर देने गए थे उन सबने अपने अपने स्कोर तथा पेपर के बारे में डिटेल से चर्चा की कि पेपर का स्तर कैसा रहा है और कट ऑफ क्या जा सकती है। उसी के एक बहुत बड़े सर्वे के आधार पर हमने एक्सपेक्टेड कट ऑफ बनाने की सोची, जो कि इस प्रकार से है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि सामाजिक विज्ञान की छः से आठ तक की एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रह सकती है। तो सामाजिक विज्ञान में आपके इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र और राजनीति शास्त्र, ये चार विषय आते हैं। इन चार विषय के अंतर्गत आपको किसी दो विषय का चुनाव करना है। अधिकतर छात्रों ने इतिहास के साथ साथ में राजनीति शास्त्र लिया और भूगोल के साथ में अर्थशास्त्र का चुनाव किया। इन दोनों चुनाव के बाद बच्चों ने पेपर अटेंड किए। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं जो पेपर का स्तर है, पेपर का जो आपका स्तर है वो मॉडरेट रहा है, अर्थात बहुत टफ तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन एवरेज प्लस रहा है, अर्थात वो टफ की श्रेणी में आएगा। सामाजिक विज्ञान का जो पेपर है वह टफ की श्रेणी में ही आएगा। सामाजिक विज्ञान में जो आपकी कटाफ बननी है वो 120 प्रश्नों के आधार पर आपकी कटाफ निर्धारित की जाएगी, जिसमें से जहाँ तक मेरा मानना है कि जो यू आर अर्थात जनरल की कटाफ रहेगी वो आपकी 75 प्लस माइनस दो जा सकती है। इससे ज़्यादा कटाफ तो कतई नहीं जाएगी, क्योंकि बच्चे बहुत परफेक्ट बैलेंस में नहीं थे, तो कटाफ इससे ऊपर तो नहीं जाएगी, इससे कम ही जाएगी। साथ साथ में अगर फीमेल की कटाफ की बात करें तो पैंसठ प्लस माइनस दो हो सकती है, क्योंकि जहाँ तक अदर स्टेट के बच्चों का सवाल है तो 25 रिजर्वेशन में ही वो सारे बच्चे आएंगे और वो सारे बच्चे यू आर में काउंट किए जाएंगे, तो उनकी सीटों की संख्या भी थोड़ी सी कम ही है। इस वजह से और पेपर भी थोड़ा सा हार्ड था, तो कट ऑफ उनकी जो है 75 प्लस माइनस दो और जो फीमेल हैं उनकी cutt off 65 plus minus दो, इससे ज़्यादा कतई नहीं जाएगी। बाकी जो भी कैंडिडेट हैं, ई डब्ल्यू एस है, ई बी सी है, एस सी एस टी है या अदर्स कैंडिडेट है, उनकी जो कट ऑफ है वो जनरल या यू आर की कट ऑफ से पाँच क्वेश्चन कम जाएगी। उसी में से पाँच क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन ऐसे ही घटाते हुए अरेंज क्रम में कट ऑफ बनाई जाएगी। लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो यू आर की कट ऑफ है और फीमेल की कट ऑफ है। तो सामाजिक विज्ञान में यू आर की cutt off 75 plus minus दो, इससे ज़्यादा नहीं जाएगी और फीमेल की जो कट ऑफ है वो 65 प्लस माइनस दो, इससे ज़्यादा नहीं जाएगी। दूसरा अब हम देखते हैं कि जो गणित और विज्ञान वर्ग है, गणित और विज्ञान वर्ग में जो पेपर का स्तर रहा है वो काफ़ी टफ था, क्योंकि बच्चों ने साइंस और मैथ की तैयारी उतनी अच्छी तरीके से नहीं की थी। क्वेश्चन थोड़ा लेंदी थे, इसलिए पेपर को टैकल करने में काफ़ी उन्हें परेशानी हुई। इस वजह से इसकी जो कट ऑफ जाएगी वो बहुत ज़्यादा नहीं जाएगी। इसकी कट ऑफ अधिकतम जो जाएगी यू आर की वो सत्तर प्लस माइनस दो से ज़्यादा नहीं जा सकती है और फीमेल की जो इसकी कट ऑफ है वो sixty two plus minus two, इससे ज़्यादा इसकी कट ऑफ नहीं जाएगी। अर्थात सामाजिक विज्ञान और विज्ञान वर्ग दोनों की जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहनी है वो इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाएगी। आइए एक बार इसको हम फिर से देखते हैं। यू आर की जो आपकी कट ऑफ होगी सामाजिक विज्ञान के विषयों में जो यू आर की कट ऑफ होगी वो आपकी 75 प्लस माइनस दो से अधिक नहीं जाएगी। फीमेल में यही जो कट ऑफ होगी वो 65 प्लस माइनस दो से अधिक नहीं जाएगी। साथ ही साथ जब गणित या विज्ञान विषयों में हम आते हैं तो उसमें जो यू या यू आर की जो कट ऑफ होगी वो सेवेंटी प्लस माइनस दो से अधिक नहीं जाएगी और फीमेल की जो कट ऑफ होगी वो सिक्सटी प्लस माइनस दो से अधिक नहीं जाएगी। ये जो मेरा कट ऑफ का जो निर्धारण है वो कई बच्चों के पर्सनल अपने जो मार्क्स शेयर किए हैं उनके आधार पर मैंने एक्सपेक्टेड कट ऑफ बनाया है। अगर आपके इतने मार्क्स बन रहे हैं सामाजिक विज्ञान में और विज्ञान वर्ग में तो आप पर्सनल अपना फॉर्म प्रिंट आउट करिए, उसको निकालिए और जितने भी डॉक्यूमेंट्स डीवी के लिए जितने भी डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट हो उन डॉक्यूमेंट्स को आप एक बार प्रिंट आउट करा के अपने पास रख लें, क्योंकि इससे ज़्यादा कट ऑफ जाने वाली नहीं है। पेपर का स्तर हार्ड था, इससे ज़्यादा कट ऑफ जाएगी नहीं, तो सारे प्रिंट आउट निकाल कर आप रख लें ताकि डीवी कराते समय आपको डॉक्यूमेंट्स छांटने की या ढूंढने की ज़रूरत ना पड़े। साथ ही साथ सारे डॉक्यूमेंट्स को लेकर के आप डीवी कराने सही समय पर पहुंच जाएं। तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अगर आपके इतने नंबर बन रहे हैं तो निश्चित ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आप ज़रूर जाएंगे और आपका सिलेक्शन क्लियर होगा। तो इन्हीं के साथ, इन्हीं कट ऑफ के साथ हम आज का जो ये कट ऑफ का सेक्शन है यहीं समाप्त करते हैं और हम आशा करते हैं कि आप सभी जितने स्टूडेंट हैं जिनके इतने नंबर बन रहे हैं वो सभी अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में ज़रूर जाएंगे और उनका सिलेक्शन ज़रूर होगा। इसी आशा और उम्मीद के साथ आप सकारात्मक बने रहिए। इतने मार्क्स पर आप सेफ हैं। बाकी आप अपने फॉर्म की प्रिंट आउट ले करके डॉक्यूमेंट से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं इकट्ठा रखिए। डॉक्यूमेंट्स के समय आप ले जाके डीवी में सबमिट करें। इसी के साथ आज की जो मेरी क्लासें हैं कट ऑफ की, अब वो यहीं समाप्त होती है। हम आपसे मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्लास में। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।